मुझे लगता है कि आप लोग इस दिन को कभी नहीं भूल पाएंगे। 8 नवंबर 2016 को इस दिन दो घटनाएं घटी हुई थी। एक तरफ आपने देखा होगा यूएसए में ट्रंप चाचा की जीत हुई थी, दूसरी तरफ आपने देखा था कि हमारे भारत में नोटबंदी या विमुद्रीकरण हुआ था। कई लोगों की इसमें जान भी गई और आपने देखा है बहुत परेशानी भी आपको उठानी पड़ी थी। जो कहते हैं ना कि एक तरह से यही आप लोगों ने देखा होगा कि बैंक में आप गए तो आपको कई दिनों तक लाइन में लगना पड़ा और कई दिनों तक आपने देखा है कि फिर भी नहीं आपके पैसे बदल पाते थे और बड़े लोग थे वो जाते थे और बगल से निकल के अंदर जाकर बदल को आके आ जाते थे। समझ रहे हैं आप लोग? अगर सभी व्यवस्था अगर फिट होती, एक तरह से सही होती, अपने हिसाब से होती, तो ये बहुत अच्छा कदम था और अच्छी तरह से अगर लागू होता तो इससे कई लाभ भी हो सकते थे। तो देख लेते हैं आखिर क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, पूरी एक कहानी हम लोग जान लेते हैं। आप में से भी कई लोगों ने, छात्रों ने जरूर समस्या को उठाया होगा, क्योंकि वो तो बाहर रहते हैं, उनके पास अगर पैसा होगा तो वो उन्होंने कैसे बदलवाया होगा। 8 नवंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित नोटबंदी या विमुद्रीकरण के 4 वर्ष पूरे हो गए हैं। काले धन को समाप्त करने के उद्देश्य से उठाए गए इस कदम के कारण उस समय प्रचलित तकरीबन 86% मुद्रा अमान्य हो गई थी, यानी उसका कोई मूल्य नहीं रह गया था। एक बहुत बड़ी मुद्रा आप कह सकते हैं, 86%। 4 वर्ष बाद भी सरकार के इस निर्णय को लेकर आम लोगों की राय काफी बटी हुई है। कुछ लोगों का मानना है कि सरकार के इस कदम से काले धन को कम करने, कम कर अनुपालन बढ़ाने और अर्थव्यवस्था में पारदर्शिता को बढ़ावा देने में काफी मदद की है। वहीं आलोचकों की बात करें हम लोग तो नोटबंदी ने भारतीय अर्थव्यवस्था को काफी गहरे तक प्रभावित किया है और इससे नकदी पर निर्भर रहने वाले अधिकांश छोटे व्यवसायियों को कठिनाई का सामना करना पड़ा था। अच्छा कदम था, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आप सोचिए अगर अच्छी तरह से लागू हो जाता तो बहुत कुछ लाभ होता हमारे भारत को। कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। आप देखिए काले धन पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। आप सभी ने देखा है कि लोगों ने सब व्यवस्था कर ली थी और आप जानते हैं कि हमारा भारत कितने आगे है इस मामले में कि कोई ताला बनाता है उसकी चाबी दूसरे दिन बन जाती है।
समझ रहे हैं? अगर विमुद्रीकरण के को लागू किए जाने के पीछे मुख्यतः तीन उद्देश्य थे। कौन कौन से? काले धन को समाप्त करना, नकली नोटों के प्रचलन को समाप्त करना, डिजिटल लेनदेन को बढ़ावा देकर कैशलेस अर्थव्यवस्था बनाना। इस तरह का क्वेश्चन आपका पीटी में भी, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है, फिर चाहे स्टेट PCS का हो या फिर आपका सिविल सर्विस का हो। ठीक है, पूछ लेगा कि विमुद्रीकरण को लागू करने के क्या मुख्यतः क्या उद्देश्य हो सकते हैं, तो आप लिख सकते हैं। और याद रखिए मेंस में भी, लिखित परीक्षा में भी आ सकता है। ठीक है, आपके फिर चाहे MPPSC mains हो या UPPCS, Bihar PCS या फिर IAS civil service. ठीक है, आखिर सबसे पहले बात करते हैं हम लोग क्या होता है विमुद्रीकरण। ये शब्द होता क्या है विमुद्रीकरण का मतलब? आप लोगों ने कितनी प्रॉब्लम फेस की थी, आप लोगों ने कौन कौन सी समस्याएं उस समय झेली, वो आप लोग नीचे लिखिएगा। ठीक है, बताइएगा कि क्या क्या हुआ था। विमुद्रीकरण का अभिप्राय एक ऐसी आर्थिक प्रक्रिया से है जिसमें देश की सरकार द्वारा देश की मुद्रा प्रणाली में हस्तक्षेप करते हुए किसी विशेष प्रकार की मुद्रा की कानूनी वैधता समाप्त कर दी जाती है, जैसा कि आपने देखा था। विमुद्रीकरण को पर्याप्त कर प्रशासन के एक उपाय के रूप में देखा जाता है, जहां काला धन छिपाने वाले लोगों को ना चाहते हुए भी अपनी संपत्ति की घोषणा करनी पड़ती है और उस पर कर भी देना पड़ता है एक तरह से। काला धन की अगर बात करें हम लोग, तो सरकार की माने तो काले धन को समाप्त करना विमुद्रीकरण का प्राथमिक लक्ष्य था। हालांकि कई लोगों ने भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी आंकड़ों के आधार पर नोटबंदी के इस उद्देश्य पर प्रश्न चिन्ह लगाया है। एक मेरा दोस्त है Bank मैं इलाहाबाद में उस समय था, तो उसने बताया था, पता है कि वो नेताओं के सबके बदल चुके हैं लगभग, समझ रहे हैं, मतलब उन्होंने नेताओं ने सब अपनी व्यवस्था कर ली थी। और आप समझ सकते हैं कि अधिकतर काला धन अगर बात की जाए, हकीकत में बात की जाए तो इन्हीं लोगों के पास होता है। इन्होंने बैंक मैनेजर, बैंक के जो भी रहते कर्मचारी, उनसे सब सेटिंग करके सब कुछ लगभग बदलवा लिया था। हम कहाँ हैं इस स्थिति को भी तो देख लिया करो आप लोग। नियम कानून ये सब हमारे लिए है, मीडियम या सबसे निचले स्तर के लोगों के लिए। उन लोगों के लिए कोई नियम कानून नहीं रहता है। वो नियम जो कानून बनते हैं उनकी धज्जियां उड़ाते मिलते हैं। आप ही सोचिए, जब एक पार्टी से दूसरी पार्टी में, एक पार्टी में रहता है तो इतनी गालियां पड़ती रहती हैं, भ्रष्टाचार इतने, मतलब आप सोचिए आरोप लगते रहते हैं। जैसे ही वो दूसरी पार्टी में पहुंचता है वो आरोप सब धुलकर उसके लिए साफ हो जाते हैं। तो कहाँ गए वो? ऐसा तो है नहीं है कि वो मतलब सब पाप धुल गए।
काला धन असल में वह आय है जिसे कर अधिकारियों से छुपाने का प्रयास किया जाता है। यानी इस प्रकार की नकदी का देश की बैंकिंग प्रणाली में कोई हिसाब नहीं होता है और न ही इस पर किसी प्रकार का कर दिया जाता है। वर्ष 2018 में भारतीय रिजर्व बैंक की वार्षिक रिपोर्ट में दर्शाया गया कि विमुद्रीकरण के दौरान अवैध घोषित किए गए कुल नोटों का तकरीबन 99.3% यानी लगभग पूरा हिस्सा बैंकों के पास वापस आ गया है। अब आप भी अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना काला धन है, लेकिन अभी भी बोल रहा हूं, हकीकत में अगर अच्छी तरह से लागू होता तो जरूर आता। आंकड़ों की माने अगर हम लोग तो अमान्य घोषित किए गए 15.41 लाख करोड़ रुपए में से 15.31 लाख करोड़ रुपए के नोट वापस आ गए थे। फरवरी 2019 में तत्कालीन वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने संसद को बताया कि विमुद्रीकरण समेत सभी प्रकार के काले धन को समाप्त करने के लिए उठाए गए विभिन्न उपायों के कारण 1.3 लाख करोड़ रुपए का काला धन बरामद किया गया था, जबकि सरकार ने विमुद्रीकरण की घोषणा करते हुए इस संबंध में तकरीबन 3 से 4 लाख करोड़ रुपए बरामद करने की बात कही थी। अतः आंकड़ों के आधार पर कहा जा सकता है कि विमुद्रीकरण यानी कि नोटबंदी भारतीय अर्थव्यवस्था से काले धन की समस्या को समाप्त करने में कुछ हद तक विफल रहा। यहाँ शब्द विफल लिखा हुआ है, ठीक है। अगर हम बात करें नकली नोटों के प्रचलन को समाप्त करने की, तो नकली नोट या नकली नोटों के प्रचलन को समाप्त करना सरकार द्वारा लागू किए गए विमुद्रीकरण का दूसरा सबसे बड़ा लक्ष्य था। और जब आंसर राइटिंग कर रहे होंगे आप लोग उस समय डाल सकते हैं इन आंकड़ों को। आंकड़ों के अनुसार जहां एक और वित्तीय वर्ष 2015-16 में 6.32 लाख नकली नोट जब्त किए गए थे, वहीं दूसरी ओर वित्तीय वर्ष 2016-17 में 7.62 लाख नकली नोट जब्त किए गए थे। नोटबंदी लागू होने के 4 साल बाद अब तक 18.87 लाख नकली नोट जब्त किए गए थे। तो रिजर्व बैंक की वर्ष 2019-20 की वार्षिक रिपोर्ट की माने तो विमुद्रीकरण के बाद के वर्ष में जब्त किए गए अधिकांश नोटों में 100 रुपये मूल वर्ग की संख्या सबसे अधिक है। 2019-20 में 1.7 लाख नकली नोट, 2018-19 में 2.2 लाख नकली नोट और 2017-18 में 2.4 लाख नकली नोट जब्त किए गए थे। तो कोई आप भी ये भी नहीं कह सकते हैं इसमें भी कोई सफल रहे, क्योंकि आप सोच 100 रुपये में अगर रहता है अगर तो क्या रहेगा, रिपोर्ट में कहा गया है कि वित्त वर्ष 2018-19 की तुलना में वर्ष 2019-20 में 10, 50, 100 और 500 रुपये मूल्य वर्ग में जब्त किए गए नकली नोटों की संख्या में क्रमशः 144.6%, 28.7% और 151.2% और 37.5% की वृद्धि हुई थी। इस प्रकार निष्कर्ष के तौर पर कहा जा सकता है कि विमुद्रीकरण जैसे कठोर कदम के बावजूद अभी भी अर्थव्यवस्था में नकली नोटों का प्रसार हो रहा है। उस समय आप लोगों ने देखा होगा, कहा गया कि इसमें एक चिप लगी हुई है, आप जमा करके रखेंगे पता चल जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। आपको लगता है ऐसा हुआ है? फिर है आपकी कैशलेस अर्थव्यवस्था का निर्माण करना, यानी कि डिजिटल। सरकार द्वारा नोटबंदी की को दीर्घकाल में अर्थव्यवस्था को कैशलेस बनाने के एक उपाय के रूप में प्रस्तुत किया गया था। हालांकि रिजर्व बैंक के आंकड़ों की माने तो नोटबंदी लागू होने से अब तक अर्थव्यवस्था में प्रचलन नोटों के कुल मूल्य और मात्रा में वृद्धि दर्ज की गई है। आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 15-16 में अर्थव्यवस्था में पिछले कुल नोटों की संख्या तकरीबन 16.4 लाख करोड़ रुपए थी, जो वित्तीय वर्ष 2019-20 में बढ़कर 24.2 लाख करोड़ रुपए हो गई है। इस प्रकार अर्थव्यवस्था में पिछले नोटों के मूल्य में तुलनात्मक रूप में से वृद्धि देखने को मिली है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि नोटबंदी लागू किए जाने के बाद भी अर्थव्यवस्था में पिछले नोटों की संख्या और मात्रा में वृद्धि हुई है। हालांकि नोटों की संख्या में वृद्धि के साथ साथ डिजिटल लेन देन में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई। उससे ज्यादा तो फायदा हमें लॉकडाउन से हुआ है, डिजिटल जो भी लेन देन हुआ है, आपने देखा है कितनी बढ़ोतरी हुई है एक तरह से। कोरोना वायरस महामारी ने भी लोगों के बीच नकदी के प्रचलन को और बढ़ा दिया। जब मार्च माह में सरकार ने देशव्यापी लॉकडाउन की घोषणा की तब तो आम लोगों ने किसी भी आपातकालीन परिस्थिति से निपटने के लिए नकदी को एकत्रित करना शुरू कर दिया और जिसके कारण हाल के कुछ दिनों में अर्थव्यवस्था में नकदी के प्रचलन में काफी बढ़ोतरी देखने को मिली है। फिर आप देखेंगे डिजिटल लेन देन में बढ़ोतरी। इस वर्ष अक्टूबर माह में प्रकाशित रिजर्व बैंक के आंकड़ों से पता चलता है कि वित्तीय वर्ष 2019-20 में भारत में डिजिटल भुगतान की मात्रा में ये आप देखेंगे 3434.56 करोड़ की भारी वृद्धि हुई। आंकड़ों के अनुसार बीते 5 वर्षों में डिजिटल भुगतान की मात्रा में 55.1% की वार्षिक वृद्धि हुई है। वहीं डिजिटल भुगतान के मूल्य के मामले में 15.2% की वृद्धि दर्ज हुई है। अक्टूबर 2020 में एकीकृत भुगतान प्रणाली आधारित भुगतान ने 207 करोड़ लेन देन के साथ एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। अगर हम विमुद्रीकरण के दीर्घकालिक लाभों की बात करें तो कई जानकार मानते हैं कि विमुद्रीकरण का अल्पकाल में अर्थव्यवस्था पर काफी गहरा प्रभाव हो सकता है, किंतु दीर्घकाल में यह भारत और संपूर्ण भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। चूंकि विमुद्रीकरण के निर्णय से कुछ हद तक भारत में डिजिटल लेनदेन को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और इसलिए भारत डिजिटल आधार पर होने वाली चौथी औद्योगिक क्रांति में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका सुनिश्चित कर सकता है। इसके अलावा विमुद्रीकरण के कारण प्रत्यक्ष कर में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है, जो कि अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा संकेतक है। लास्ट में कह सकते हैं हम कि समग्र विश्लेषण से ज्ञात होता है कि नोटबंदी के निर्णय ने देश में डिजिटल लेनदेन को बढ़ावा देने और वित्तीय प्रणाली के औपचारिकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हालांकि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि विमुद्रीकरण अपने सभी उद्देश्यों को पूरा करने में पूर्णतः विफल रहा और काले धन को समाप्त करने का इसका प्राथमिक लक्ष्य अब तक प्राप्त नहीं किया जा सका है। तो यही पूरी हाल है आपका नोटबंदी का कहानी। एक बात हमेशा याद रखिए आप लोग, आपने देखा होगा कि कई आर्टिकल कांग्रेस के लीडर द्वारा लिखा जाता है, कई आर्टिकल बीजेपी के जो भी लीडर होते हैं, नेता होते हैं, उनके द्वारा भी लिखा जाता है। कभी होम मिनिस्टर साहब लिख देते हैं, कभी आप देखते होंगे कि कांग्रेस के लीडर इंदिरा गांधी साहब लिख देती हैं। तो आप लोगों को क्या करना है कि आप लोग देखते होंगे कि वो अपना पक्ष लिखेंगे, कभी अपनी गलतियां नहीं बताएंगे वो लोग। तो आपको वहां से एक निष्कर्ष निकालना है। देखिए, हर आर्टिकल में आपको कुछ ऐसे शब्द देखने को मिलेंगे, चाहे वो किसी भी पार्टी के लोगों ने लिखा हो, तो वहां से आपको वही शब्द चुनना है जो आपके लिए जरूरी है। कभी भी कोई आंसर लिखने के लिए आ रहा है तो आप उसे इस तरह से नहीं लिखना कि मतलब उसमें गलतियां गलतियां, मतलब बुराई बुराई डाल दें और अच्छा ही बाहर निकाल दें। तो आपको दोनों पक्षों को लेकर चलना है और लास्ट में अपना निष्कर्ष भी दे देना है। ठीक है ना, तो एकाएक आपको पॉजिटिव पॉइंट लिखना है, एकाएक ना आपको नेगेटिव पॉइंट लिखना है। बीच का रास्ता चलना है और आपको नीचे पहुंच जाना है। ठीक है।